हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ विने कमार और आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल बंचल अकेडमी के ओनलाइन प्लैक्टोम के उपर तो इस वीडियो के अंदर हमने लैमार किजम के वारे में पढ़ना है तो उमीद करता हूँ आप एंड तक वीडियो में बने रहें तो लैमार ने एक शुरुवात की थी बाद में डार्बी ने उसके उपर काम किया तो इस तरीके से चलते चलते आज हमारे पास modern evolution की थियोरी है proper तो लैमार की बेटा गर हम बात करते हैं तो लैमार की थियोरी को समझने के लिए हमें लैमार की जैसे ही सोचना होगा और यार बेटा जिस टेम पर लैमार काम कर रहे थे ना उस टेम पर हमारे पास किसी तरह की कोई टेकनोलजी बगर ऐसा कुछ नहीं था तो उन्होंने जिनी चीज़ों को अब्जर्व किया उन्हीं चुज़ों के according अपनी थियोरी को दिया तो चलि समझने की कुशिश करते हैं पहले कुछ हमें दिया लैमार क्ने तो बेटा 1801 के अंदर इन्होंने एक term coin की थी invertivrate हाना बेसीकली हम एनिमल के लिए यूस करते हैं इसके लिए 1802 के अंदर inverted term की थी biology हैना इसके लिए 1809 के अंदर इनका जितना भी बेटा काम था evolution के उपर 1809 में वो एक book के अंदर publish हुआ था औ भी जो LAMAR थे, उनकी book का क्या नाम था, तो बैटा book का नाम है philosophy, जो लोजिकी, ठीक है बैटा, तो चलिए, शुरुआत करते हैं LAMAR के उपर, कि क्या थी LAMAR की hypothesis, देखो बैटा, LAMAR की जो thinking थी, hypothesis ही ना, वो बड़ी कमाल की थी, इनका क्या माना था, इनका माना था कि एक parent की प्रोजनी है, कोई भी generation है, कोई भी parental population है, एक प्रोजनी है, जब भी उससे next generation आएगी, तो उसके अंदर कुछ ना कुछ variation देखने को मिलती है, उसकी जब फिर से next generation आएगी, उसके अंदर भी हमें क्या देखने को मिलती है, variation, जैसे समझने की कोशिश करते हैं यह कोई पैरेंट की यह दहें ज मनेगी तो इसके दर हमें क्या देखने को मिलती है वेज़न तो इस तरीके से बेटा हर जनरेशन के बाद हमें रिएशन को मिलेंगी वेजयन देखने को मिलती कि अगर हम इस वाले organism को देखते हैं और starting वाले organism को देखते हैं तो हमें क्या पता चलता है कि variations इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि ये एक नई species बन चुकी है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैंने color भी change किया है यहाँ पर red color है यहाँ पर black color है तो according to यहाँ पर बहुत ध्यान से देखने वरी बात क्या है कि यह species इसको मानलो हमने नाम दे दिया this is species 1 इसको हमने क्या बोल दिया यह species A है और according to Lamar क्या था यह एक नई species बन चुकी है इसको हमने नाम दे दिया species B नाम दे दिया है ना तो बेटा अगर simple सी बात करें पहले कितनी species थी एक species थी बहुत सालों के बाद कितनी species है अभी भी एक species है according to Lamar एक species ही दूसरी species के अंदर क्या होती है transform होती है इसलिए इनकी hypothesis को transformation भी बोलते है transformation भी बोलते है मतलब imagine करिया Lamar क्या बोला कि एक species जो है वही दूसरी species के अंदर क्या होगी convert होगी पहले भी एक species थी अभी भी एक species है मतलब यह है कि Lamar के according species का number कभी नहीं बढ़ेगा अगर बेटा species का number कभी नहीं बढ़ेगा तो कभी भी diversification नहीं आएगी according to Lamar Lamar क्या कहना जाता है कि दुनिया में आज जितनी species present है जब धरती बनी होगी उस टेंबे भी उतनी species present है क्योंकि नई species तो बनती नहीं है एक species दूसरी species के अंदर क्या होती है convert होती है जबकि अगर इसी के इसी के respective अगर हम Darwin की theory को देखते हैं तो Darwin का बेटा कुछ और माना था Darwin का क्या माना था Darwin बोलते थे कि देखो येएग population है जब भी इस Species के अंदर variation आईगी तो ये दो अलग लग species के अंदर कैआ कर जाएगी diverge कर जाएगी ये एक species बन गी ये ऽूई दूस्री species बन गी ये फिर आगे जागे कभी ना कभी evolutionary process के तुरू ये एक नई species के अंदर आ जागी यहां पर भी एक नई species बन जागी according to Darwin क्या था कि time के साथ-साथ evolutionary forces होती है time के साथ-साथ diversification होता है species का number बढ़ता है जबकि हमारे Lamarck ने क्या बोला था कि diversification नहीं होती है एक species ही दूसरी species में क्या होती है convert होती है ठीक है बटा तो ये तो एक hypothesis एक thinking थी Lamarck की जिस चीज के बारे में Lamarck सोचा करते थे और देखो या अगर हम बहुत पुराने time पे जाके देखते हैं तो कही ना कहीं पे Lamarck तो सही थे ना जिन चीजों को better observe किया उन चीजों को ही बताने की कोशिश की है ना और ऐसे जो भी इनके concept है ना इनका एक बड़ा परमित्त था मतलब बहुत प्यारी example थी इन्होंने जराफ की example को अहर जगह पे लिया चलिए अब हम बात करते हैं कि Lamarck ने ऐसे कौन-कौन से हमें points दिये थे ऐसे कौन-कौन से postulates दिये थे जिसके basis पे उन्होंने अपनी theory दी है ना तो अभी हम देखेंगे postulates of Lamarck postulates of Lamarckism Lamarckism देखो बेटा Lamarck की theory को हम Lamarckism भी बोल देते हैं है ना और वीडियो में बेटा बने रहना है आपको बहुत सरी चीजे पता है मुझे पता है उनको repeat करना है और बहुत सरी चीजे हमें नहीं भी पता चलने वाली है देखो अगर हम सबसे पहले वाले postulates की बात करते ना according to Lamarck तो वो क्या था according to Lamarck बेटा ये कहना जाता था कि हर और निजम के अंदर एक वाइटल फोर्स होती है बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि क्या कहना जाता है देखो according to Lamarck कि है देखो हर और निजम है बेटा हर और निजम है हर और निजम के अंदर कुछ ना कुछ एक फोर्स होती है जासे मालो तो मेरी कोई इच्छ है मेरी इच्छ है कि मैं according to Lamarq देखो फिर जैसे एक example रेंगे बैटा जैसे देखो यह क्या है मालो यह यह चोचोड़ी ग्रासिस है यह ग्रासिस लगे हुए है है ना और यह क्या है यह कोई बड़ा सार ट्री है लैमार्क के ङसा गादब करने के लुडब करने की कोशिष की हैं और जैसी नudenek को स्टत्राइच करने की की तो हमने क्या पता चलते की according to लेमार कि जो उनकी नेक थी उसका जो साइस था उसकी जो लेंट थी वो बढ़ गई है ना तो ऐसी फोर्स अब उन्होंने सोचा कि बही ऐसा है पानिंग अंदर चलते हैं वहां पर बहुत अच्छा वाला अच्छा सा फूड अवेलबल होगा हमें तो उनकी जो डिजिट्स के अंदर क्या है इस तरह के एक मेंब्रेंज जो थी वो अपने आप अपियर होगी तो इंटर्नल जो फोर्स आप अब देखो बैटा यूमन तो बहुत टाइम से चाता ना कि वह उट जाए लेकिन हमारी इच्छा है हुमन की विश है कि अब यह कि निया बहुत सालों से उड़ना चाता है लेकिन बैटा क्या कभी एमन के पास विंग जाए लेकिन आया तो यह एक बहुत अच्छा लेप नहीं हो है तो यह था लेमार का फस्ट हुए अगे लेमार के सेकंड पाइंट के बात करते हैं तो लेमार का सेकंड पाइंट क्या बोलता है यूस करना चीजों को या और डि उसकरना कुछ नहीं यूज़ करना इसको हम क्या बोलते हैं यूज़ एंड डिस यूज़ देखो बहुत सिंपल सी वात थी लैमार के बोलते हैं कि कोई भी और जादा यूज़ करेगा वह आगे जगे क्या हो जाता है डिवेल्प हो जाएगा अच्छे तरीकर से अडेप्ट हो जाएगा और जिसक खत्म हो जाएगा हना इसके लिए हम डिटोरियरेट वर्ड भी यूज़ कर देते हैं हना एक्जम्पल यहां पर किसकी लिए एक्जम्पल उन्होंने यहां पर किसकी लिए फिर से उनका बहुत अच्छा दोस्त था देखो सच में दोस्तों नहीं था ना हमें एक्जम्पल क को नेक को क्या किया यूज किया जब उसना नेक को यूज किया बैटा तो उसका जो नेक थी वह शोट से कैसी होगी वह लॉंग होगी तो बेसिक लिए उसने क्या कहना चाहा कि उसने नेक का यूज किया इसलिए बैटा जो उनकी नेक ती जिराफ की लंबी है इसके लावा बेटा अगर हम और बात करते हैं इनकी जग जो केव की एनिमल्स होते हैं जो केव एनिमल्स हैं अगर हम केव एनिमल्स की बात करते हैं जैसे बेटा बैट की बात करते हैं केव एनिमल्स की आप जब वहां पे अन्धेर है तो वह अपनी आइस का उसके लाब बात करते हैं हमारे पास एक और एकजमपल बहुत अच्छी जो लैमार्क ने दी थी वो थी flying less bird, वो किसकी example थी बेटा, flying less bird, ऐसे birds बेटा, जो आज के time पे उड़ नहीं सकते हैं, अब according to LMR क्या था, कि कुछ birds थे, जब उनको जमीन के उपर ही resources बगएरा मिलने लगा, food मिलने लगा, meeting के लिए partner मिलने लगा, shelter मिलने लगा, और सबसे बड़ी बात, कोई predator नहीं उनको खाने के लिए, कोई predator का pressure नहीं था, अब वो क्या थे, वो जमीन पर ही रहने लगे, उनको उड़ने की जरूर होती नहीं है, और time के साथ था, time के साथ साथ, बेटा, जो उनके wings थे, वो क्या होगे, वो reduced होगे, मतलब wings आज के time पे भी present है, लेकिन वो जो animals हैं, वो ज क्या था, कि जो snakes थे, snakes के पास पहले legs हुआ अगर थी, हमारे पास ऐसे evidence है, तो snakes के पास क्या थी, legs की, अब जब snakes को पता चला कि हमें तो legs की जरूरत ही नहीं है, हम तो ऐसी रखे मैटें को, तो उन्होंने अपनी legs का use ही नहीं किया कभी, तो दीरे दीरे बेटा, उनकी जो legs थी, वो क्या होगी, वो गायब होगी, हना, तो वो जो reptile से, बेटा, वो limbless थे, उनकी पास किसी तरह की कोई भी limb presenter नहीं थी, तो ये तो theory, बिल्कुल, देखो, अगर हम लैमार के point of view से सोचते हैं, तो उसने बहुत सही बात की है, लेकिन अगर हम exception की बात करें, देखो, उसने क्या बोला था, अगर हम चीजों को use करते हैं, तो वो develop होती है, वो advance होती है, हना, अब घर-घर में जाके देखेंगे, बचे phone का use करते हैं, मतलब हम अपनी आखों का लगातर use कर रहे हैं, हम अपनी आखों का लगातर use कर रहे हैं, लगातर use कर रहे हैं, तो according to बेटा लेमार्क जो है, वो गलत हो जाते हैं, कि ऐसा जरूरी नहीं है कि हम जिस चीज को use करते हैं, वो जो चीज है, वो develop होगी ही होगी, ठीक है बेटा, तो ये कुछ point थे हैं, लेमार्क के, हना, अगर हम तीसरे point की बात करते हैं, ये जो तीसरा उनका postulate है, इसके बारे में बोड़ी साइस के उपर बात करते हैं, लेमार्क के क्या होता है, कि जो body size होता है, थूदी course of evolution, body size, according to the course of evolution, जो body size होता है, किसी भी organism का वो बढ़ता है, अब भी सोच रोख के ऐसे कैसे, देख़ो example दीजे न, उन्होंने क्या हो लखा, पहले जो जिराफ थे, वो थे small, आज कैसे बटा बड़े यह चोटे बगरते थे हमारे पास बिटा इस बात को बोला अब देखो एकजम्पल की भी लेंगे यहांपे जैसे बटा करते हैं एलगी से करें कि एल्किक से में कहा जिएंगे ब्रायोफाइट की तरफ ब्रायो फाइट strikes की तरफ अब या ब्रायोफाइट का सईज बडा प्रायोफाइट की तरफ ब्रायोफार। तो अगर अभी तक हम बात करें तो बिल्कुल सही बोला था लैमार्क ने कि तुरूदी कोर्स ओफ एवलुशन जो अर्गिजम्स होते हैं उनका साइज बढ़ता है बैटा एलगी से जाएंगे जिम्नस्पॉम तक आएंगे 100-100 फीट उपर ऐसे बड़े-बड़े प्लांट्स होते हैं जिम्नस्पॉम के अंदर तो साइस तो बढ़ता है लेकिन गडबर यहां पर होती है अगर हम जिम्नस्पॉम से कहा जाते हैं डाइकोट की तरफ फिर आते हैं मोनो होती है लेकिन जैसे ही जिम्नस्पॉम से डाइकोट की तरफ आते हैं मोनो की तरफ आते हैं तो जो साइज है बोड़ी का वो कम हो रहा है मतलब कहीं न कहीं कुछ ना कुछ तो उन्होंने सही बताया था लेकिन एक्सेप्शन आपके सामने ही पड़ी है ऐसा ज़रूरी नही वैसे तो बहुत सारे रिजन होते हैं के आने के मुटेशन हो सकता है रिकॉंबिनेशन हो सकता है अरेजमेंट हो सकता है मैटा प्लेट की उपर हैना इसके लाव बैटा इंडिपेंडेंट की बात करें अगर म्यूटेशन की बात करते हैं तो देखो म्यूटेशन भी दो तर करती है जो चीजों को इवल्व करती है अगर चीजों के अंदर क्रेक्टर्स जो कम होती है तब हम उसको क्या बोलते हैं रेट्रोग्रेसिव इवल्विशन बोल देते हैं तो यह भी क्या सब्सक्राइब बीत क्या मतलब है कि जब भी इन वाइन्वार्मेंट्स के अंदर कुछण चैंज आएगा तो नए इन्वार्मेंट के अंदर हैटा तो आपको औरमिजम क्या करता है और को taper करने कोशिश करता है जैसे कि इसने एक्जांपल किसकी ली थी इसने एक्जांपल थी एक्वाटिक बड्स की पहले एक्वाटिक बड्स थे वो क्या थे वह नॉर्मली जमीन पे रहते थे अब उनको खाया कि पानी के अंदर चलते हैं वाटर के अंदर बहुत सारे सोर्सें फूड भी अवेलेबल है तो जैसे वी बड्स अंदर जाएंगे तो क्या हुआ अब देखो वाटर के अंदर गए जब ऐन्वारमेंट के अंदर जेढ जाया टो बोड़ी के नहीं नीड है कि इस तरीके से रहा है तो उनके जो यह चैनल पर ऑघ्स के ऐसा ट्यॉचित के अंदर पे बहुत important exception है इसके हर point की कुछ ना कुछ exception थी लोगों ने बहुत क्रिटिसाइज किया था लेवार को अगर हम यहां पर exception की बात करें इसके लिए बैटा हमें experiment करना पड़ेगा हमें क्या करेंगे को experiment करेंगे तो experiment को समझने की करेंगे जैसे मालों यह हमारे पास इक पैट्री डिश है इस पैट्री डिश कंदर यह बहुत सारे बैक्टिरिया आपने क्या किया जितना भी temperature बगरा सेट कर दिया nutrition यहां पर भर भर कर रख दिया तो यह यहां पर क्या कर रहा है तो यह इंक नॉर्मल environment है अब आपने क्या किया अब आपने इस culture के अंदर क्या अड़ कर दी इस culture के बटा कोई antibiotic क्या अड़ कर दी क्या कोई antibiotic तो मेरे कहने का मतलब यह है कि हमने क्या किया यहां पर जो environment था उसको क्या कर दे चेंज करने की कुशिश की according to Lamarck जब भी environment change होगा तो जो organism है नए नई नीड के coding अपने अंदर एक नया character जो है वो develop करेगा तो यह सारे के सारे बच जाने चाहिए क्योंकि जैसे antibiotic आएगी environment चेंज होगा तो Lamarck के coding इनके अंदर एक नया character आ जाना चाहिए और यह सारे के सारे बच जाने चाहिए लेकिन बेटा result क्या होता है इसका result कुछ ऐसा देखने को मुलता है यह राजकर जरत कुछ ही जो bacteria वो survive करते हैं बाकि सारे के सारे bacteria मर जाते है अब बात यह है कि यह bacteria आप से चलेगे साउथ हिंडिय आपको यंग्लीष अत्ति है अनको लोगों के साथ उनकी हें बात करनी है लेकिन आप मैं से किसी को यह language नहीं है आप सिर्फ एक ऐसा student निकळा एक ऐसा बच्चा निकला जो उनके साथ उनकी language में उनके साथ बात कर रहा था अब बात ही है यहां पर दो तरह की possibility आती है या तो उसने वह language वही पर जाके तुरंत शीख ली या फिर इसको language पहले से ही आती थी अब आपने बुच्छा कि भई हाँ बता तुझे कैसे आती यह वाली language तो उसने बुझा कि तो वह language पहले से ही आती थी लेकिन क्योंकि वह North India का था तो वहां पर उसको उस language की जरूरत नहीं पड़ी उसने कभी नहीं गोली ऐसे ही बेटा यहां पर जितने भी बैक्टीरिया आपको देखने को मिल रहे है इन बैक्टीरिया के अंदर कुछ ऐसे बैक्टीरिया थे जि कि जब भी environment change होगा तब character develop होगा लेकिन इनके अंदर character तो पहले से ही था वह अलग बात है कि environment जब आया तब उन्होंने express किया लेकिन character तो पहले से ही था इसका मतलब इनका जो यह point था यह point भी एक तरह से गलत था उसके बाद बैटा अगर हम next वाले postulate की बात करते हैं तो इन्होंने क्या बोला था कि जो भी organism अपनी life के अंदर जो भी characters को acquire करता है वह अगली generation में चले जाते हैं तो इनके पोस्टिलेट का नाम क्या था inheritance of inheritance inheritance of acquired acquired character हाना तो बहुत सिंपल सी बात है according इन्होंने क्या बोला कि देखो कोई भी organism होगा वह अपनी life के अंदर कुछ ना कुछ characters को क्या करेगा acquire करेगा जैसे मालो किसी के किसी को को कोई चोट लगी सर के उपर एक निशान आ गया कुछ भी छोटा बड़ा निशान पड़ गया तो अकोर्डिंग टो लेमार्क वह उसने character अपनी life में acquire किया और वही अगली generation में जाना चाहिए यह लेमार्क ने रहा था है ना लेकिन इस वाले point का सबसे ज़्यादा विरोध हुआ और इसका जो exception था ना इसके अगेंस्ट जो इसके अगेंस्ट जब साइंटिस ने बाते करी तो सबसे इंपोर्टन जो scientist आते है वह आता है वीजमें जो वीजमें ने एक experiment किया था बेटा समझने की कोशिश करा बहुत important बहुत आसान था वीजमेंट सैंटिस का नाम है किanh एक di आप इन्होंने लेमार के enforce लेंड़ा सुनने की बही अइसा है जब भी हम लाइफ केंदर को UA माइस की जो इसको कया कर दिया कर दिया सकता है अब यह माइस कैसा है टेललेस माइस अब इसकी टेल नहीं एड़ी तो फ़स्ट जरनेशन को टेल किया गया टो फ़स्ट जरनेशन के पास टेल थी अब भाइड अकोडिंग टूवार्मार्क टेल नहीं होनी चाहिए जर्ण यहां पर उन्होंने सीधा सीधा बोल दिया कि लमार्क ने जो यह बात बोली ना बिल्कुल गलत है सासमि ने बात और बताई उन्होंने क्या मुटेशन अगले जन्रेशन ने पास होगी hem लेकिन सोमेटिक सेल अगर moans ने हम इस के है तो उस reference को उस श doす summer वहлठी rocketा उन्होंने आफ़ी अगले जन्रेशन पैने का मुझा नहीं मिलता तो बेटा ये सारी की सारी बाते जो थी हमें किस ने बताई थी लैमार्क ने बताई थी बाद में जब डार्वीन आये ना तो डार्वीन ने अपनी जो थेयोरी दी नैचरल सेलेक्शन वाली तो बहुत सारी चीजियों जो थी नैचरल सेलेक्शन थेयोरी की वो सही थी लेकिन गलती जो थी ना, लोगों ने Darwin के अंदर भी निकाली थी, है ना, तो बैटा दुनिया है, दुनिया कभी किसी को छोड़ती नहीं है, जब भी कुछ न कोई करता है, तो दुनिया खड़ी होती है उसका इंतजार करनी के लिए तो बैटा ये सारी जो थी, वो थी लेमार्किजम के बारे में, अगर आपको किसी तरह का कोई कोशन है, कोई डाउट है कुछ भी पूछना है, तो बैटा कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो थैंक यू सो मच पर जॉइनिंग इस सेशन, टेक कियर